तो फाइनली गाइस इस अपते कई सारे अपडेट है मार्वल युनिवर्स की तरफ से जहां एक तरफ अपने सिनमा कॉन देखा वही दूसरी तरफ आईरेन मैं और कैंग दा कॉंक्रियर की बापसी की उम्मीद नजर आ रही है इसके अलावा कई सारे और भी अपडेट है जि उसको लेकर हमारी ये उम्मीद थी कि हमें डेटपूल 3 का ट्रेलर देखने को मिल जाएगा लेकिन MCU ने ऐसा कुछ नहीं दिया बलकि सिनमा कॉन में जो लोग आई हुए थे उनके लिए 9 मिनट की डेटपूल मूवी के स्टार्टिंग को दिखा दिया और इन 9 मिनट ने कई सारी चीजों को भी क्लियर कर दिया कि डेटपूल 3 में क्या खमासान होने वाला है और आगे ये मूवी सिक्रेट्स वार के लिए कैसे एक प्रलूट बन गई है इसके अलावा सिनमा कॉन से कैप्टन अमेरिका न्यू ब्रेवर्ड थंडर बोर्ड और फैंटास्टी फोर से अपडेट है जिसके बारा हम बाद में बात करेंगे लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि डेटपूल 3 से हमें क्या-क्या देखने को मिला है तो जो सिनमा कॉन में 9 मिनट का फिटेज दिखाया गया है उसकी शुरुवात होती है डेटपूल और वुलवरीन से जो किसी फोन बंद कर दो और वुलवरीन के कहने के बाद डेटपूल बापिस से फ्रेन में आता है और डेटपूल वुलवरीन से ये कहता है कि तुम्हें इस तरह से बात करते हुए देखकर मेरे लिंक पूल में जुझराहाट हो रही है और यहाँ पर डेटपूल वुलवरीन के फ शुरुबात होती है जहाँ डैडपूल कार में बच्चों के साथ बैठा है तब ही यहाँ पर डैडपूल कहता है कि उसको भी बच्चे चाहिए लेकिन वो उस जगे से ज्यादा फैक्स नहीं करता जहां से उमीद होती है बच्चे होने की इसका मतलब तो तुम समझी रहे और यहीं पर डैडपूल के बच्डे की और इस चीज एपनी घीज हमें लोगों से मिलता है और यहाँ इन सभी को बदाता है कि पांच साल पहले अगर वो लोग नहीं होते तो शायद वो जिन्दा भी नहीं होता और यहाँ पर हमें एक चीज और भी कनफर्म कर दी गई है क कि Deadpool और Vanessa के बीच में break up हो चुका है और ये दुनों एक दूरसे से अलग हो गए है Vanessa के पास इसका एक अच्छा reason भी है क्योंकि Deadpool की super hero life की वज़े से Vanessa की जिंदिगी खराब हो रही थी और पिछली बार हमने Deadpool 2 में देखा कि Vanessa को दुवारा मार के जिंदा किया time travel की मदद से तो इन सब को लेका Vanessa ने Deadpool से दूरी बना ली है इसके लावा हमने पिछले rumor में ये भी सुना था कि इस movie में Kevin Feige के काफी reference होंगे तो यहाँ पर उनका पहला reference आता है जा Deadpool कहता है कि उन्होंने गाली गलोच के लिए मना नहीं किया है लेकिन नशापत्ता के लिए सीधा इंकार है और ये चीज़ वो ही है जिसको हमने Deadpool 2 में देखा था जा Deadpool ने कई सारे पॉर्डर को Blind L के घर में छुपा के रखा था तो इसी conversation में Blind L डेटपूल से वो ही पॉर्डर की माहं करती है और तब डेटपूल केवन फाईगी की ये सारी बाते Blind L को बोलता है फिर इसके बाद डेटपूल का केक सामने आता है वो उसको ब्लो करता है और जैसी ब्लो करता है तब ही टीवी ए एजेंट उसके दरवाजे पे आ जाते है और उसको खीच के सीधा टीवी ए ले जाते है जैसा हमने पिछले टीजर में देखाता है यहाँ पे भी सेम वैसा ही है इसके बाद डेटपूल वहां जाके Mr. Paradox से मिलता है और यहाँ पे Paradox बिलको Mobius जैसे डेटपूल को उसका Past of Feature दिखाते है और यहाँ इस पॉसिवल फीचर के अंदर थौर का बड़ी आसा कैमियो नजराता है यहाँ डेटपूल अपने फीचर में देखता है कि थौर उसकी डेट बॉड़ी के सामने रो रहा है और यहाँ पर जो डेटपूल की डेट का सीन है दरसल वो लोकी की death का scene है और ये scene कौन सा होने वाला है इसके बारे में अभी तक कोई clarification नहीं मिला है हमने दो लोकी के death scene को देखा था पहला scene था Thor 2 का और दूसरा scene हमने देखा Infinity War में फिलाल Deadpool का मरना और Thor का रोना ये Deadpool के future में होगा और इसीज को देखकर यहां पर कई सारे questions भी आते हैं कि अगर ये Deadpool का possible future है तो ये जो थार के रोने वाला scene है तो ये scene Deadpool के timeline पे हो रहा है जहां Deadpool के universe में थार भी है या ये पूरा scene Avengers Secret Wars का एक reference है जहां में Deadpool की death देखने को मिलेगी और ये भी इस चीज से confirm होता है कि Deadpool और थार भी काफी अच्छे दोस्त रह चुके है या शायद ये भाई भी हो इसके बारे में अभी साफ साब बताना ये काफी नामुम्किन सा है और जब तक ये clip हमें official नजर नहीं आती तब तक इसके लिए काफी कुछ कहना नामुम्किन सा है इसके अलाबा Mr. Paradox यहां पर Deadpool से ये भी कहता है कि उसको secret timeline को बचाने के लिए चुना गया है लेकिन ये सुनने के बाद एक सवाल हमारे सामने ये भी आता है कि हमने Loki सीरीज में देख लिया कि secret timeline अब है नहीं उसकी जगा मल्टी वर्सल ट्री है जिसको Loki revive कर रहा है लेकिन यहां पर Paradox ने Deadpool से ये क्यों कहा कि उसको Deadpool की जरूरत है secret timeline को बचाने की तो यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि Deadpool 3 का जो भी event होने वाला है वो तब होगा जब timeline एक secret timeline थी और Loki ने इन timeline को multiversal tree में नहीं बदला था और movie के end में आते आते हमें Loki के event को भी दिखा दिया जाएगा या यह हो सकता है Loki का यह जो पूरा event हुआ था कि कैसे उसने timeline को multiversal tree में बदला उसको भी parallel दिखा दिया जाएगा और दूसरी तरफ अगर हम Loki season 2 के final में देखें तो सारी timeline को free कर दिया गया है किसी तरह का किसी को भी कोई prone नहीं किया जा रहा और नहीं किसी nexus event के लिए किसी भी being को अर्थ से उठाया जा रहा है इन सारी चीजों को TV अब यह नहीं कर रहा है जो पहले कर रहा था तो Deadpool अपना जब possible future देख लेता है जहां थौर उसके dead body के सामने रो रहा है तब यहाँ पे Deadpool कहता है कि मैं आ रहा हूँ और Disneyland को खतम करने वाला हूँ और उसके बाद बोलता है कि मैं हूँ Marvel Jesus और इस shot को हमने teaser में देखा आई था फिर अगले shot में हमें Deadpool का suit अब दिखाये जाता है जहां पे यह टेलर भाई साब Deadpool के कुछ अंग को जानमूच के छूते हैं क्योंकि यहाँ पर इस character को थोड़ा ऐसा ही दिखाये गया है इसके अलावा यहाँ पर एक चीज और वी reveal कर दी गई है कि हमने यहाँ पर जो Deadpool की तलवारों को देखाता वो एडवेंटियम की बनी हुई है इसका मतलब समझ रहे हो कि इन तलवारों में इतना दम है कि यह Wolverine को टपका सकती है और अगर Cassandra Nova के पास यह वाली तलवारे पहुँच गई तो वो Deadpool का बुरा हाल कर देगी इसके बाद हम Deadpool और Wolverine को रोट्री बाइट करते हुए देखते हैं जहाँ पर Deadpool Wolverine के यलो और ब्लू सूट का मजहाग बनाते हुए यह कहता है कि एक दोस्त दूसरे दोस्त को वो कपड़े नहीं पहनने देता जो कपड़े Los Angeles Ram के प्लेयर पहनते हैं फिलाल यही सब सिनमा कॉन में हमें दिखाया गया जहां में कई सारी नई चीज़ों का पता लगा पहला जो Deadpool की तलवार है वो एडिवेंटियम की है दूसरा Deadpool का जो हमने पॉसिवल फ्यूचर देखा उसमें थौट Deadpool की डेट बॉड़ी के सामने रो रहा था तीसरा कि Deadpool 3 का जो भी इवेंट ये होने वाला है वो सायद मल्टिवल से ट्री के बनने के पहले का है और चौथा कि ये इवेंट सीधा Secret Wars से जाके connect होगा और ये जो हमें ये नए चार टॉपिक मिले हैं इस पर मैं एक फुल डेडिकेट और थियोरी के साथ वीडियो वनाऊंगा फिलालवी के लिए चलते हैं अपनी अगली मूवी Captain America का एक बहदुर दुनिया की तरफ जहां हमें इस मूवी से भी कई सारे नए अपडेट सुनने को मिले हैं तो Captain America 4 के बारे में ये बताया जा रहा है कि हमें इस मूवी से वैसे ही वाइब मिलेगी कि जैसा हमने Captain America Winter Soldier मूवी को देखा था उसी तरह का 3 election और suspense भी हमें इस Captain America 4 में दिखाया जाएगा और जो हमें Captain 4 के footage CinemaCon में दिखाये गए वा हमें कई सारी चीड़ों को reveal कर दिया गया जैसे Thunderbolt Rose US के President है और वो Sam Wilson से ये चाहते हैं कि उनके लिए Avengers Team को बनाया जाए मतलब वो एक तरह से अपने लिए Avengers Team को बनाना चाहते हैं और Sam Wilson इस चीड़ को सुनका मना करते हैं लेकि Ross जबाब देते हुए कहते हैं कि तुम Steve Rogers नहीं हो तो बस तुम मेरा order follow करो और जो हमने Falcon of Winter Soldier सीरीज देखी थी तो इस सीरीज में जो कांड दूए थे मेक्सिको में तो उसकी भी तारिफ करते हैं यहाँ पर Ross इसके लाबा यहाँ पर Bradley को भी दिखाया जाता है और यहाँ पर एक तरह का music भी play होता है जो उसी तरह का mind controller music है जैसे Winter Soldier को control करने के लिए program किया था और इसके बाद यहाँ पर Bradley चीजों को फेकने लगते हैं लीडर्स को मारने लगते हैं जो एक तरह का इशारा है कि यहाँ पर mind control खिया जा रहा है और इसलिए इस movie का villain leader भी है क्योंकि कही ना कहीं इस कान के पीछे leader का ही हाथ है इसके बाद अगले shot में हमें ये भी देखने को मिलता है कि Bradley की इन हरकतों के बाद यो खिड़की से कूथता हुआ भी नजर आता है और ये विल्कुल वैसा ही scene होने वाला है जैसा Winter Soldier इस खिड़की से कूथा था जब Captain America इसके पीछे लग गए थे फिलाल अभी Captain America 4 से इतनी ही news सामने आई है जैसी इसकी कोई बड़ी कवर मिलती है तो मैं एक फुल डेडिकेट वीडियो Captain America 4 पे भी बना दूँगा इसके बाद हम बात कलते हैं Thunderbolts की तो CinemaCon में इसके टाइटल को दिखाये गया लेकिन यहाँ पर एक catch भी है कि Thunderbolts नाम के उपर एक star सा लगा हुआ है और इस टाइटल को हमने कुछ दिनों पहले भी देखा जब Black Video येलेना ने ने सेट के कुछ फोटोस को हमारे सामने दिखाया तो यहाँ पर जो Thunderbolts को उपर तारंकन लगा हुआ है इसके बारे में Kevin Feige ने ये बताया है कि इस मूवी के आ जाने के बाद आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि हमने ये सब क्यों किया है लेकिन यहाँ पर जो Thunderbolts के नाम के उपर तारंकन किया गया है तो मुझे यहाँ पर लगता है कि Marvel यहाँ पर Dark Avengers को इंटर्डूस कराने वाला है अब ये Dark Avengers क्या है इसके बारे में थोड़ा सा समझ लो एक टीम है दूसरे रियालिटी के Avengers की जहाँ सभी Avengers विलन होते हैं तो इन सभी Dark Avengers को लेकर MCU का प्लान है Thunder Wars को Dark Avengers से लड़वाने की और अगर हमें ऐसा सच में आगे देखने को मिल जाता है तो बाई सच में परदे फटने वाले हैं इस बार इस इन सब के बाद Fantastic Four से हमें किवल यही बताया गया कि इस मूवी की शूटिंग IMAX कैमरे से शूट होगी और अगर आप इस मूवी के बारे में और भी अपडेट जाना चाहते हो तो मैंने इस चैनल पर Fantastic Four से रिलेटेट कई सारे अपडेट को कवर किया है और इस वीडियो के देखने के बाद वहां जाके देख सकते हो चाहां मैंने Galactus और Silver Surfer के Origin को समझाया है वहीं दूसरी तरफ मैंने Fantastic Four से रिलेटेट जितनी भी थियोरीज और लीक स्टोरी है उनको भी कवर किया हुआ है तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलना इन सब के बाद हम बात कर लेते अपने फेवरेट कैंग दा कॉंकरर जॉनतन मेजर की तो जॉनतन मेजर ने जो कांट किये थे उस पर यूस कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया है जहां जॉनतन मेजर को सिर्फ एक साल के लिए कम्यूनिटी सर्विस की पनिश्मेंट दी गई है साथी उनके Mental State का भी दिहान रखा गया है जहां बो लगातार इस चीज़ से उबरने के लिए Mental Therapy लेते रहेंगे वहीं दूसी तरफ अभी Marvel से ये भी अपडेट सुनने को मिला है कि Avenger Kang Dynasty और Avenger Secrets War के लिए कैंग की काहनी को आगे दिखाय जाएगा और Marvel कैंग के सारी Destiny को ऐसे खतम नहीं करने वाला जो आप लोगोंने कैंग के जितने भी Variants को देखा है और अब तक आपने MCU में कैंग की जितने भी स्टोरी को सुना है उन सब को एक अच्छा End दिया जाएगा और इस End में ये भी पता चला है कि Jonathan Major किसी मूवी पर गुप्त रूप से काम कर रहे है मतलब उन्होंने मूवी के बारे में नहीं बताया है बस इतना बता दिया है कि वो किसी मूवी के लिए काम करने वाले हैं और इस News के सामने आजाने के बाद ये चीज भी सामने आई कि Jonathan Major जिस मूवी की बात कर रहे थे वो शायद किसी एक Black Samurai के ऊपर होने वाली है या इस चीज को इस से cover किया जा रहा है कि असलियत में Jonathan Major कैंग के रोल के लिए बापिस आएंगे पर ये चीज वो अपने मूँ से नहीं कहना चाते फिलाल अब MCU ने कई सारी उमीदे दे दी है कि वो कैंग को बापिस से हमें MCU में दिखाने वाला है और ये कैसे क्या होगा इसके बारे में जो भी आपको clarification मिलेगा उसके लिए हमें Comic Con तक रुखना पड़ेगा और ये Comic Con होगा Mid July में Deadpool 3 के release से पहले तो I hope हमें कैंग देखने को मिल जाए और जो Avenger 5 के नाम से listed कर रखा है Marvel ने उसकी जगे हमें Avenger Kang Dynasty देखने को मिले आप सभी को क्या लगता है कि Avenger 5 में हमें Avenger Kang Dynasty देखने को मिले या कोई और दूसरी मूवी इसके बारे में आपके क्या धोट है इसको share कर सकते हो मेरे साथ comment box में इसके बाद ये सकते की सबसे बड़ी news ये सुलो कि खुदा RDJ ने ये बताया कि MCU उनके DNA में बसता है और वो खुशे-खुशी Iron Man के रोल में बापिस भी आना चाहते है साथी उन्होंने ये भी कहा कि उन्हेंने Iron Man के रोल को नहीं अपनाया बलकि Iron Man ने उनको अपनाया है और ये बात सही भी साबित होती है क्योंकि जब-जब हम Iron Man को बड़ी स्क्रीन पे देखते हैं या हम जब भी RDJ को देखते हैं हमें साक्षात Iron Man दिखाई देता है और एक चीज हमेशा ध्यान रखो कि Avengers बिना Iron Man के अधूरे हैं करते हैं Marvel Animation की तरफ से तो रिसेंड में ये X-Men 97 का ट्रेलर ड्रॉप किया गया और वहाँ पर हमें Captain America की शील्ड को दिखाया गया और इस सीन को लेकर कई सारी कोईशन भी सामने आने लगे कि ये Captain America क्या वही है जिसको हमने Earth Mightiest Hero में देखा था और इधर X-Men 97 में होने वाली इवेंट है इन सभी दो शोज की टैम लैंस को एक दूसरे के साथ अलग अलग रखना ये थोड़ा सा समझाना मुश्किल हो जाएगा लेकिन Marvel Animation में हमें पूरा भरुसा है कि ये चीज ये भी आसानी से कर सकते हैं इसके अलाबा Marvel Animation ने ये भी बोला है कि वो 90's के Spider-Man का शो हो या Fantastic Four या Silver Sulphur वो उन सभी पे काम करना शुरू कर रहे हैं और जल्दी आपको Marvel Animation की तरफ से अच्छी न्यूज मिलने वाली है फिलाल मुझे जिस शो को देखने में सबसे ज़्यादा खुशी होगी वीडियो में तब तक आप अपना ध्यान रखो मजे लो लव यू एन बाई